तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ हाल ही में हॉटस्टार पर रिलीज हुई raveena tandon की एक बेहतरीन मूवी, जिस मूवी का नाम है Patna Shukla. लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो कहानी शुरू होती है पटना में रहने वाली एक वकील तन्वी शुक्ला को दिखाते हुए, जो अपने घर में अपने पति सिद्धार्थ और अपने बेटे सोनू के साथ रहती है। एक दिन उसके घर के बाहर में दो औरतों के बीच झगड़ा हो जाता है कूड़े को लेकर। तन्वी अपनी नौकरानी से कहती है कि तू अपने काम पर ध्यान दे, उनका तो ये रोज का काम है। सिद्धार्थ अपनी पत्नी से कहता है कि आज मुझे एक मीटिंग में जाना है और ब्लू कलर का शर्ट कहाँ है। तो तन्वी अपने पति को ब्लू कलर का शर्ट ला कर देती है और उसके सफेद बालों को देखकर अपने पति से कहती है कि तुम बूढ़े होते जा रहे हो। फिर जब तन्वी अपने बेटे सोनू को नाश्ता करा रही थी, तभी वहां पर कचरे को लेकर लड़ने वाली दो औरत आ जाती है। उन दोनों को संभालने के चक्कर में स्कूल की बस आ जाती है और सोनू बिना टिफिन लिए चला जाता है। इसलिए अब जल्दी जल्दी तन्वी बस को बीच रास्ते में ही रोककर अपने बेटे को टिफिन देती है और उसका इनहेलर भी। फिर वो कोर्ट पहुंच जाती है और सामने अपना टेबल को सजाती है और सभी के लिए वो लड्डू लेकर लाई थी। फिर वहां पर जज साहब आते हैं, मिस्टर झा, और उन्हें भी तन्वी लड्डू ऑफर करती है, लेकिन वो कहते हैं मैं तो डायबिटिक हूँ। लेकिन तन्वी कहती है ये शुगर फ्री है, आपके लिए खास मैंने बनाया है। इसीलिए मिस्टर झा एक लड्डू लेते हैं जो उन्हें बहुत पसंद भी आता है और वो तन्वी से कहते हैं कि आप कुकिंग के लिए ही बनी है, अदालत में केस लड़ने के लिए नहीं। ये बात तन्वी को अच्छी नहीं लगती, लेकिन फिर भी वो मुस्कुराती है। अब उस दिन कोर्ट में पहला केस आता है जिसमें तन्वी को जो उसका क्लाइंट है उसने अपना अंडरवेयर सिलवाने के लिए एक दर्जी को डेढ़ मीटर कपड़ा दिया होता है, लेकिन उस दर्जी ने सिर्फ एक मीटर का कपड़ा इस्तेमाल किया, बाकी का आधा मीटर उसने ठग लिया। इस वजह से एक दिन हादसा भी हो गया था। जब मिस्टर गुप्ता एक दिन अपनी पत्नी के साथ गोलगप्पे खा रहे थे तो एक चोर आकर मिसेस गुप्ता का पर्स चुराकर भागने लगता है। इसलिए जब मिस्टर गुप्ता उस चोर के पीछे भागते हैं तो अंडरवेयर टाइट होने के वजह से वो भाग नहीं पाते और गिर जाते हैं, क्योंकि डेढ़ मीटर कपड़े का इस्तेमाल हुआ ही नहीं। ये सब सुनकर कोर्ट में सभी लोग हंसने लगते हैं। अब घर आकर तन्वी अपने पति को बताती है कि आज वो कैसे केस जीत गई, लेकिन उसका पति केस के बारे में उतना अहमियत नहीं रखता क्योंकि वो जानता है कि केस ज्यादा सीरियस होगा नहीं। तन्वी कहती है कि आज रात हम कहीं बाहर जाते हैं खाना खाने, लेकिन सिद्धार्थ कहता है कि आज तुम क्यों नहीं खाना बनाती। तन्वी खुशी से मान जाती है। रात में खाने पर सिद्धार्थ के कुछ दोस्त भी आते हैं और वो भी तन्वी के खाने की बहुत तारीफ करते हैं, लेकिन तन्वी कहती है मैं सिर्फ हाउस वाइफ ही नहीं हूँ। सिद्धार्थ बताने लगता है कि उसकी पत्नी लोअर कोर्ट में लॉयर है और छोटे मोटे केस मिल जाते हैं। ये सुनकर तन्वी को अच्छा नहीं लगता, मगर ये सच्चाई भी तो है। अब रात में वो अपने पति से पूछती है कि आखिर उसने मेहमानों के सामने ऐसा क्यों बोला। वो अपने पति से कहने लगती है कि तुम तो मुझसे पूछते भी नहीं हो कि आज मुझे कौन सा केस मिला, मैंने केस जीता भी या नहीं, ऐसा लगता है तुम्हें तो फर्क भी नहीं पड़ता। लेकिन सिद्धार्थ जानता है कि तन्वी को खुश कैसे करना है। अगली सुबह तन्वी के पापा आते हैं घर पर कुछ काम करवाने। तन्वी जब कोर्ट में होती है तो रिंकी कुमारी नाम की एक थर्ड ईयर बीएससी स्टूडेंट आती है जो सीधा तन्वी के पास आ जाती है और उनसे कहती है कि क्या आप मेरा केस लड़ेंगे। वो बताने लगती है कि जब वो एग्ज़ाम दी थी तो एग्ज़ाम उसका बहुत अच्छा गया था, लेकिन रिजल्ट आने पर उसे फेल करवा दिया गया। वो कहती है कि मैं साइंस की स्टूडेंट हूँ तो मेरा इक्वेशन या तो सही होगा या तो पूरा गलत, और मैं घर पर आकर चेक करती हूँ तो मुझे 60 से 65 परसेंट मिलना चाहिए था। तो तन्वी कहती है तो फिर दोबारा से एग्ज़ाम दो। रिंकी कहती है कि मेरे पापा रिक्शा चलाते हैं, हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं दोबारा से पढ़ने जाऊँ और फीस भी दूँ। वो अपने यूनिवर्सिटी में कंप्लेन भी कर चुकी है, लेकिन दो महीने से कुछ भी नहीं हुआ। रीचेकिंग के नाम पर मार्क्स को दोबारा से काउंट करके बता दिया गया कि सब कुछ ठीक ही तो है, और वो चाहती है कि उसका आंसर शीट दोबारा से रीचेक हो। इस केस को लड़ने के लिए तन्वी श्योर नहीं थी। रिंकी कहती है मेरे पास पाँच हजार रुपए हैं, अगर और लगेंगे तो जुगाड़ में कर लूंगी, और ये केस मेरे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये मार्कशीट मेरा भविष्य है और इसके साथ मैं किसी को भी खिलवाड़ करने नहीं दूंगी। इसीलिए तन्वी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर मिस्टर सिंह को एक नोटिस भेज देती है और वो भी काफ़ी परेशान थे, इसीलिए वो एक वकील से बात कर रहे थे जिसका नाम है नीलकंठ, जो बहुत बड़ा वकील है, और वो कहने लगता है कि इस केस में कोई जान ही नहीं है। वो सोच रहा होता है कि आखिर वो इस केस को क्यों लड़ेगा, इससे उसे पब्लिसिटी थोड़ी मिलेगी। लेकिन वाइस चांसलर कहते हैं कि इस कांड में बहुत बड़े आदमी का नाम जुड़ा हुआ है, अगर कुछ भी होता है तो इसमें तुम भी फंसोगे। नीलकंठ पूछता है कि आखिर वो आदमी है कौन। इसके बाद ट्रायल का पहला दिन दिखाया जाता है। जज साहब इतने बड़े वकील नीलकंठ मिश्रा को अपने छोटे से कोर्ट में देखकर काफी हैरान थे। खैर अब प्रोसीडिंग शुरू होती है और तन्वी बताती है कि उसकी क्लाइंट जो थर्ड ईयर बीएससी की स्टूडेंट है वो चाहती है कि उसका आंसर शीट दोबारा से चेक किया जाए। नीलकंठ पूछता है तो इसके लिए यूनिवर्सिटी के पास जाना चाहिए, उनके वहां से क्या जवाब आया? तन्वी कहती है कि उन्होंने तो कहा कि मार्क्स जो आया है वो सही है, लेकिन रिंकी को ऐसा लगता है कि उसका सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा नंबर आना चाहिए था। लेकिन इसके बाद तन्वी और नीलकंठ दोनों वकीलों में कहा सुनी हो जाती है, क्योंकि नीलकंठ वहां पर रिंकी के फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का रिजल्ट लेकर आता है और दिखाता है कि फर्स्ट ईयर में वो दो पेपर में फेल हो गई थी, जबकि सेकेंड ईयर में रिंकी का सिर्फ 38 परसेंट आया था। इसलिए नीलकंठ जज साहब से कहता है कि इस केस को डिसमिस कर दीजिए, पर जज साहब कहते हैं कि अगली सुनवाई तीन दिन के बाद होगी, क्योंकि अभी दूसरे केस का समय हो गया था। अब इन तीन दिनों में तन्वी इसी केस पर काम कर रही थी और नीलकंठ मिश्रा और यूनिवर्सिटी के बारे में बहुत कुछ research भी करती है। फिर अगले ट्रायल में वो एक लिस्ट देती है जिसमें नीलकंठ जितने भी क्लाइंट को रिप्रेजेंट करते हैं उनका नाम था, और उसमें विहार यूनिवर्सिटी भी था जिसमें रिंकी पढ़ती है, और ये भी बताती है कि तीन साल पहले इस यूनिवर्सिटी से एक सुसाइड केस भी सामने आया था जो केस नीलकंठ संभाल रहे थे। और वो उन्हीं से पूछती है कि आखिर जब ये केस आपके लिए मायने रखता ही नहीं है तो आप इस केस को लड़ने के लिए लोअर कोर्ट में क्यों आए हैं। नीलकंठ रिंकी को कटघरे में बुलाता है और उसे पूछता है कि पिछले साल आपने किसको वोट दिया था। रिंकी कुमार कुशवाहा का नाम लेती है, लेकिन नीलकंठ यकीन नहीं करता। रिंकी गुस्सा हो जाती और कहती है कि आपके यकीन करने ना करने से क्या होता है, मैंने तो वोट दिया था। नीलकंठ उल्टा उसे कहता है तो फिर यूनिवर्सिटी ने भी तो बोल दिया कि तुम्हारा पेपर रीचेक हुआ है तो तुम यकीन क्यों नहीं कर लेती।
जिस पर तन्वी कहती है कि इलेक्शन में भी पॉलिटिशियन को दूसरा मौका मिलता है तो फिर रिंकी को क्यों नहीं? नीलकंठ मान जाता है कि यूनिवर्सिटी में एक कमेटी बैठेगी जो रिंकी के आंसर शीट को दोबारा से चेकिंग करेंगे। फिर कुछ दिन के बाद सिद्धार्थ और तन्वी को देखते हैं और सिद्धार्थ अपनी पत्नी से पूछता है कि तुम जिस केस पर काम कर रही थी उसका क्या हुआ? तन्वी कहती है कि उस लड़की के पेपर्स दोबारा से चेक हुए, लेकिन उसे वही सेम मार्क्स मिले। पता नहीं अब उस बेचारी लड़की का क्या होगा। फिर वो सब्जी बाजार जाती है और वहाँ पर वो जज साहब की पत्नी लता से मिलती है। फिर वो तीनों वहाँ पर बातें करने लगते हैं और लता तन्वी को अपने घर बुलाती है चाय पर और वहाँ जज साहब चाय में चीनी डालना भूल जाते हैं। बात करते वक्त जज साहब तन्वी से पूछते हैं कि रिंकी कैसी है। तन्वी कहती है वो ठीक ही होगी। जज साहब तन्वी की तारीफ करते हैं कि तुम जिस तरह से केस को लड़ी वो काफ़ी अच्छा था, बस research में कमी रह गई। तभी तन्वी को कॉल आता है और वो तुरंत हॉस्पिटल पहुंचती है और देखती है कि रिंकी ने खुद को मारने की कोशिश की थी, क्योंकि गलत मार्क्स के वजह से उसकी ज़िंदगी अब बर्बाद हो गई है और वो अभी भी यही कह रही होती है कि इतना खराब मार्क्स मेरा आ ही नहीं सकता, मुझे दो दो बार फेल करवा दिया गया। इसलिए तन्वी इस केस पर दोबारा से काम करना शुरू करती है और दिन रात research में लगी रहती है। सिद्धार्थ तन्वी को सुबह सुबह परेशान नहीं करता क्योंकि रात भर काम करने के वजह से वो थक हार कर सो रही थी, इसीलिए वो अपने लिए और अपने बेटे सोनू के लिए खुद ब्रेकफास्ट बनाता है। तन्वी जाकर एक पत्रकार सुरेंद्र मोहन से मिलती है, जिन्होंने भी बिहार यूनिवर्सिटी में मार्क्स घोटाले को लेकर न्यूज स्टोरी कवर कर चुका है। तन्वी बताती है कि मैं भी ऐसा ही एक केस लड़ रही हूँ। रिंकी कुमारी के बारे में तो आपने सुना ही होगा, वो काफ़ी गरीब घर की लड़की है। लेकिन सुरेंद्र तन्वी की मदद करने से मना कर देते हैं और उसे अपनी पत्नी शारदा से मिलाते हैं। कहते हैं कि 12 साल पहले जो मैंने इस केस पर काम करना शुरू किया था, मेरी पत्नी का ये हाल करवा दिया गया, इसीलिए मैं आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा। तन्वी बताती है कि रिंकी ने अपनी जान देने की कोशिश की, तब जाकर सुरेंद्र उसे बताता है कि आप जिस केस को हैंडल कर रही हैं, असली में ये एक बहुत बड़ा स्कैम है, बड़े बड़े नाम शामिल हैं, इसलिए मैनेजमेंट के सपोर्ट के बिना आप कुछ नहीं कर पाइएगा। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो पास नहीं कर पाते और पैसे के दम पर उनके रिजल्ट्स बदल दिए जाते हैं और ऐसे स्कैम में गरीब बच्चों को ही टारगेट किया जाता है। और पेपर चेक हो जाने के बाद उस पेपर को एक सिक्योर रूम में रखा जाता है और रिजल्ट बाहर आने के दो दिन पहले ऑपरेटर जो फाइनल रिजल्ट बना रहे होते हैं वही धांधली करते हैं। तन्वी पूछती है कि वहाँ तो सीसीटीवी कैमरा होता होगा। सुरेंद्र कहता है मगर उस कमरे में ब्लाइंड स्पॉट भी होते हैं और मैनेजमेंट के लोग ये जानते हैं और शायद आपकी रिंकी के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है। तन्वी गुप्ता जी से मिलती है जो अपना कोचिंग सेंटर चलाते हैं और उन्हीं के मदद से वो यूनिवर्सिटी के मैनेजमेंट में काम करने वाले मिस्टर श्रीवास्तव से मिलती है। तन्वी उसे बताती है कि मैं रिंकी कुमारी वाली केस को हैंडल कर रही हूँ। मिस्टर श्रीवास्तव कहते हैं कि मैं आपकी कोई मदद नहीं करने वाला। वाइस चांसलर भी वहाँ पहुंच जाते हैं और तन्वी कहने लगती है कि रिंकी के मार्क्स के साथ घोटाला हुआ है और यही मैं पता करने के लिए यहाँ आई हूँ कि कौन है इसके पीछे।
लेकिन वाइस चांसलर उसे यूनिवर्सिटी से निकल जाने को बोलते हैं। तन्वी आती है रघुवीर सिंह नाम के बहुत बड़े पॉलिटिशियन से मिलने, जो एक गर्ल्स स्कूल में भाषण देने के लिए आया होता है। तन्वी रघुवीर से बात करने के लिए बैठती है और रघुवीर उसे कहता है कि मैं तुम्हारे पति को जानता हूँ, वो जल विभाग में काम करते हैं। तो वो बताने लगता है कि कैसे एक दिन उसके घर में नल खराब हो गया था तो सिद्धार्थ को बुलाया गया था नल ठीक करवाने के लिए। ये सुनकर तन्वी को अच्छा नहीं लगता। रघुवीर ये भी कहता है कि रिंकी से कहिए इस केस को छोड़ दें और हम उसकी पढ़ाई का पूरा खर्चा उठाने को तैयार हैं। वो ये भी कबूल कर लेता है कि उसी ने रिंकी के मार्क्स को बदला और वो इलेक्शन में खड़े होने के लिए एफिडेविट में अपना बीएससी का रिजल्ट अटैच करके भेज चुका है, जिसमें उसका मार्क्स 63 परसेंट है। कहने का मतलब ये है कि रिंकी का रिजल्ट अब रघुवीर के नाम हो चुका है। सच्चाई सुनकर तन्वी हैरान थी और वो रात में अपने पति से बात करती है और याद करती है उस दिन को जब उसके पति को प्रमोशन मिला था, तब वो लोग कितने खुश थे। लेकिन सच तो ये है कि उसके पति को प्रमोशन इसलिए मिला क्योंकि सिद्धार्थ रघुबीर के घर गया था नल ठीक करने, जिसके वजह से उसे प्रमोशन मिला। वो अपने पति से पूछने लगती है कि तुमने आखिर ऐसा क्यों किया, तुम्हें पता है ना कि इसे रिश्वत देना कहते हैं। वो बता देती है कि रिंकी का मार्कशीट रघुवीर ने ही हथियाया है। अगले दिन रिंकी तन्वी से मिलने आती है और उन्हें पचास हजार रुपए देती है और कहती है कि वो लोग दोबारा से केस लड़ने को तैयार हैं। तन्वी उसे कहती है कि रघुवीर सिंह तुम्हारे पढ़ाई का खर्चा उठाने को तैयार हैं, अगर तुम इस केस को वापस ले लो तो। तन्वी उसे बताती है कि तुम्हारा थर्टी परसेंट नहीं बल्कि सिक्सटी थ्री परसेंट आया है। रिंकी कहती है चाहे कुछ भी हो जाए मैं पीछे नहीं हटूंगी। तन्वी यही तो देखना चाहती थी कि पैसे का नाम सुनकर रिंकी अपना मन बदल लेती है या नहीं। तन्वी भी कह देती है तो हम भी पीछे नहीं हटेंगे। रघुवीर नीलकंठ से मिलता है और उसे धमकाता है कि तुम्हें इस केस पर कॉन्सेंट्रेट करना होगा और तन्वी को हल्के में मत लेना। फिर प्रोसीडिंग दोबारा से शुरू होती है और वहां नीलकंठ जज से कहता है कि आज मैं ऐसा सबूत पेश करूंगा कि ये केस ही खत्म हो जाएगा। और वो कटघरे में माधव को बुलाता है जो बिहार यूनिवर्सिटी के ऑफिस में आठ साल से काम कर रहा है और वो सबको बताता है कि एग्जाम के पहले रिंकी का अटेंडेंस 63 परसेंट था, जो कि 75 के ऊपर होना चाहिए एग्जाम में बैठने के लिए, और रिक्वेस्ट करने पर अटेंडेंस परसेंटेज को बढ़ा दिया गया। इसके बाद रिंकी के पापा को कटघरे में बुलाया जाता है और नीलकंठ रिंकी के पापा को सबके सामने बेईमान कहता है और जज से रिक्वेस्ट करता है कि रिंकी को तीन साल के लिए किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाए। ये सबसे तन्वी काफी गुस्से में थी क्योंकि इतनी बड़ी बात रिंकी ने उसे छुपाई। कोर्ट में तन्वी ये कहती है कि अगर रिंकी के पिता ने कॉलेज में चार हजार रुपए देकर अपनी बेटी के अटेंडेंस परसेंटेज को बढ़ा दिया तो इसका मतलब ये है कि यूनिवर्सिटी में भी करप्शन मौजूद है और ऐसे अमीर बच्चे जो फेल हो जाते हैं वो पैसे देकर अपना रिजल्ट बदलवा भी सकते हैं। और ये सबसे नीलकंठ कुछ भी नहीं कह पा रहा था क्योंकि शुरुआत तो उसी ने की थी। तन्वी कहती है कि मुझे पता लगाना होगा कि रिंकी का असली मार्क्स किसे मिला है। नीलकंठ तन्वी से पूछता है कि आप इतनी कॉन्फिडेंटली बोल रही हैं तो आपको तो उसका नाम भी पता होगा जिसे रिंकी का मार्क्स मिला है। लेकिन तन्वी चाहती है कि इन्वेस्टिगेशन होने के बाद रघुवीर का नाम सामने आए, लेकिन केस को डिसमिस हो जाने के डर से तन्वी सबके सामने रघुवीर सिंह का नाम ले लेती है, जिससे सभी हैरान हो गए थे, क्योंकि वो तो बहुत बड़ा पॉलिटिशियन है, काफ़ी पावरफुल इंसान है। अब इसके बाद पॉलिटिक्स में भूचाल आ जाता है। दूसरे पार्टी इस बात का फ़ायदा ज़रूर उठाएँगे, लेकिन रघुवीर के पिता उसे समझाते हैं कि पॉलिटिक्स में ऐसा होते रहता है, चिंता करने की बात नहीं। अगली हियरिंग में रघुवीर को भी आना पड़ता है और वहाँ तन्वी सबके सामने उस पर इल्ज़ाम लगाती है कि रिंकी कुमारी के मार्कशीट के लाभार्थी आप हैं। लेकिन रघुवीर बस बात को घुमाते रहता है और कहता है कि जैसे वो बाकी लड़कियों के पढ़ाई को फंड करता है, वैसे वो रिंकी के पढ़ाई का भी खर्चा उठा सकता है। तन्वी उसे कहती है कि अगर आप रिंकी को इंसाफ ही दिलाना चाहते हैं तो उसे उसका मार्कशीट वापस कर दीजिए। रघुवीर कॉन्फिडेंस में यहाँ तक कह देता है कि अगर तन्वी ये साबित करने में कामयाब होती है कि मैंने कोई गुनाह किया है तो मैं खुद इलेक्शन से पीछे हट जाऊँगा। जज तन्वी को एक सप्ताह का समय देते हैं। अगर एक हफ़्ते के अंदर तन्वी कोई भी ठोस सबूत लाने में असफल रहती है तो इस केस को खारिज कर दिया जाएगा। जाते जाते रघुवीर तन्वी को धमकाता है। तन्वी कहती है कि क्या करिएगा, मुझे मरवा दीजिएगा। रघुवीर कहता है कि हम आजकल के नेता हैं, इलीगल काम भी लीगल तरीके से करते हैं। जल विभाग में काम करने वाले तन्वी के पति सिद्धार्थ को देखते हैं, जिसे डेढ़ लाख नल लगाने का सरकारी प्रोजेक्ट मिला था, लेकिन सिर्फ़ सत्तर हज़ार नल लगे हैं। सिद्धार्थ कहता है, ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन सरकारी कागज़ पर तो ऐसा ही दिखाया जा रहा था कि सत्तर हज़ार नल लगे हैं और ये बहुत बड़ा स्कैम है, इसीलिए उसे तुरंत ही सस्पेंड किया जाता है और इसकी इन्वेस्टिगेशन होगी। और अगर सिद्धार्थ पर लगे आरोप सही साबित होते हैं तो उसे दो साल की सजा भी हो सकती है। जो कुछ भी हुआ घर पर आकर सिद्धार्थ सच नहीं बताता। उल्टा ये कहता है कि उसने अपने ऑफ़िस से कुछ दिनों की छुट्टी ली है और वो अपने बेटे के साथ वक्त बिताना चाहता है। ये सुनकर तन्वी को थोड़ा अजीब लग रहा था कि अचानक यूँ ही छुट्टी ले लेना समझ नहीं आ रहा। तन्वी रिंकी के घर जा रही थी, तभी उसे रास्ते में रघुवीर सिंह का रैली देखने को मिलता है। वो रिंकी और उसके पापा से बात कर ही रही थी कि तभी उसे कॉल आता है और वो जल्दी जल्दी अपने घर पहुँचती है और देखती है कि नगर निगम उसके घर पर बुलडोजर चला देते हैं। इसलिए तन्वी के पापा उसे समझाते हैं कि तू इस केस से दूर रह और वादा कर कि तू इन पॉलिटिशियन के झमेले में नहीं पड़ेगी। लेकिन सिद्धार्थ अपनी पत्नी का साथ देते हुए कहता है कि वो जो कर रही है बिल्कुल सही कर रही है और यहाँ तन्वी को सच पता चल जाता है कि असली में सिद्धार्थ की नौकरी खतरे में आ गई है, उसे सस्पेंड कर दिया गया है, वो भी तन्वी के वजह से। मिस्टर सहाय जो सिद्धार्थ के बॉस हैं, उनका कॉल आता है, लेकिन सिद्धार्थ उन्हें कह देता है कि आपको जो एक्शन लेना है ले लीजिए, लेकिन मैं मेरी पत्नी के खिलाफ नहीं जाने वाला। ये सुनकर तन्वी को काफ़ी खुशी होती है कि उसका पति उसके साथ खड़ा है। वो तन्वी से कहता है कि तुम इस केस को ज़रूर जीतोगी और मुझे तुम पर बहुत गर्व है। अब तो मीडिया वालों को भी समझ आ गया था कि तन्वी के घर पर जो बुलडोजर चला है, उसके पीछे रघुवीर का ही हाथ है। ये सुनकर रघुवीर को गुस्सा आता है और वो रिपोर्टर को अपने गाड़ी से बाहर निकाल देता है। तन्वी पहुँच जाती है मैनेजमेंट में काम करने वाले मिस्टर श्रीवास्तव से मिलने के लिए, जिसकी बेटी मेघना की आज शादी थी। और शादी में हो रहे खर्च को देखकर तन्वी कहने लगती है कि ये सब कुछ तो आपके सैलरी से काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन मिस्टर श्रीवास्तव उसे यहाँ से जाने को बोलते हैं। फिर वहाँ पर श्रीवास्तव की बेटी मेघना आ जाती है, जो तन्वी को न्यूज़ में देखकर उसकी बहुत बड़ी फ़ैन हो गई है। तन्वी मेघना से कहती है कि तुम्हारे लहंगे बहुत खूबसूरत हैं। तो मेघा कहने लगती है कि ये काफ़ी महँगा है और मेरे पापा कोई भी कमी नहीं रखना चाहते थे। तन्वी कहने लगती है कि मैं समझती हूँ कि आप ये सब अपने परिवार के लिए कर रहे हैं। वो वहाँ से जाने लगती है तो मिस्टर श्रीवास्तव सविता यादव का नाम लेते हैं। अगले दिन सविता यादव को कटघरे पर बुलाया जाता है, जो यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में काम करती है और वो उस रूम में काम करती है जहाँ बच्चों के एग्जामिनेशन पेपर को रखा जाता है और रिज़ल्ट से पहले बच्चों के पेपर और उनके रोल नंबर को मिलाया जाता है और उस कमरे को जिसे स्ट्रांग रूम कहते हैं, वहाँ तेरह लोग काम करते हैं। फाइनल चेकिंग के लिए सब कुछ मिस्टर श्रीवास्तव को हैंड ओवर कर दिया जाता है और वहाँ सविता बताती है कि उस कमरे में एक ब्लाइंड स्पॉट है जहाँ सीसीटीवी कैमरा रिकॉर्ड नहीं होता और अगर चाहे तो स्टूडेंट्स का मार्क्स अदला बदली किया जा सकता है। वो कोर्ट में यह भी बता देती है कि रिंकी का मार्क्स बदला गया था। अब ये सब कुछ बताने के बाद नीलकंठ सविता से पूछता है कि इतने महीने से ये केस चल रहा है, आपका मन परिवर्तन कैसे हो गया? आप आज ही क्यों आई हैं? और वो उनसे पूछता है कि क्या आपने मिस्टर श्रीवास्तव पर मोलेस्टेशन का आरोप लगाया था? सविता हाँ कहती है। नीलकंठ कहता है कि इसीलिए आज सविता कोर्ट में आई है मिस्टर श्रीवास्तव के खिलाफ अपना बदला निकालने, क्योंकि उस समय यूनिवर्सिटी के तरफ़ से सविता को इंसाफ नहीं मिला था। वो ये भी कहता है कि सविता झूठ बोल रही है, क्योंकि उसके पास सबूत है। जिस दिन की बात हो रही है, उस दिन सविता यूनिवर्सिटी में थी ही नहीं, उसकी बेटी की डिलीवरी थी, वो हॉस्पिटल में थी। तो वो मिस्टर श्रीवास्तव को कैसे देखी नंबर अदला बदली करते हुए। ये सब सुनकर तन्वी हार मान चुकी थी। अब अगले सुनवाई में कोर्ट अपना फैसला सुना देगी। जब वो लोग बाहर निकलते हैं तो सविता और नीलकंठ को वो लोग एक साथ हँसते हुए बातें करते हुए देख लेते हैं। तन्वी समझ गई थी कि सविता बिक चुकी है। सिद्धार्थ घर का इलेक्ट्रिसिटी बिल भरना भूल जाता है, इसलिए इलेक्ट्रिसिटी काट दिया गया था। तभी सोनू को सांस लेने में दिक्कत आ रही थी, इसलिए वो लोग तुरंत सोनू को लेकर हॉस्पिटल जाते हैं। डॉक्टर कहते हैं कि कंडीशन सीरियस नहीं है, लेकिन फिर भी एक दिन के लिए अंडर ऑब्जर्वेशन रखेंगे। बाहर बैठकर तन्वी टीवी में देख रही थी कि कैसे यूनिवर्सिटी वाले और रघुवीर खुश हैं कि वो लोग केस को जीत चुके हैं। हालाँकि अभी तक फैसला सुनाया नहीं गया, लेकिन वो लोग कॉन्फिडेंट हैं। रिंकी काफ़ी दुखी थी, पर तन्वी कहती है, हम लड़ते रहेंगे क्योंकि लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। फिर तन्वी और उसके पापा के बीच झगड़ा हो जाता है, क्योंकि तन्वी के पापा चाहते हैं कि वो इस केस को ड्रॉप कर दे, लेकिन तन्वी इंसाफ लेकर ही मानेगी। तब जाकर उसके पापा कहने लगते हैं कि तुम तो लॉयर भी नहीं हो, तुमने तो अपना ग्रेजुएशन क्लियर भी नहीं किया था, तुम लास्ट ईयर में फेल हो गई थी। ये सुनकर तन्वी को झटका लगता है कि वो फेल हो गई थी। यहाँ पता चलता है कि तन्वी के पापा ने यूनिवर्सिटी को पैसे देकर तन्वी को पास करवाया था, ठीक वैसे ही जैसे रघुवीर ने अपने साथ किया, रिंकी का मार्कशीट खरीद कर। अब अगले दिन वो जाती है अंसारी नाम के आदमी से मिलने, जो अब गैरेज में काम कर रहा था, और उसी से चौदह साल पहले तन्वी का मार्क्स अदला बदली हुआ।
जिस वजह से अंसारी फेल हो गया और तन्वी पास। तन्वी उसे पूछती है कि आपने कोशिश क्यों नहीं की? अंसारी कहता है कि मैंने अपनी औकात से ज़्यादा कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं हुआ। शायद रिंकी को भी इंसाफ नहीं मिलने वाला। तन्वी पूछती है कि अगर रिंकी को इंसाफ मिलता है तो आपको अच्छा लगेगा? वो कहता है, ऐसा लगेगा जैसे मेरी ही जीत हुई है। तन्वी उसे परसों कोर्ट में बुलाती है और तन्वी अंसारी और उसके पूरे परिवार से कोर्ट में मिलती है। ट्रायल दोबारा से शुरू होता है और जज दोनों वकील को अपना क्लोजिंग स्टेटमेंट देने को बोलते हैं। नीलकंठ चाहता है कि तन्वी पर केस दर्ज हो क्योंकि उसके पास कोई ठोस सबूत था ही नहीं और वो यूनिवर्सिटी के खिलाफ लड़ रही थी। इसमें यूनिवर्सिटी की भी बहुत बदनामी हुई है। तन्वी क्लोजिंग स्टेटमेंट देने से पहले कहती है, मुझे सिर्फ़ दस मिनट का समय चाहिए। और वो बताने लगती है कि चौदह साल पहले ऐसे ही किसी स्टूडेंट की मार्कशीट अदला बदली हुई थी। और वो अंसारी को कटघरे में बुलाती है और वहाँ वो मार्कशीट लाती है और दिखाती है कि अंसारी को असली में 52 परसेंट मिले थे, लेकिन अंसारी का 31 परसेंट लाने वाले स्टूडेंट से मार्कशीट अदला बदली कर दिया गया और वो खुद कटघरे में खड़ी हो जाती है और कहती है कि अंसारी का मार्कशीट जिससे अदला बदली हुआ है, वो लाभार्थी मैं हूँ। ये सुनकर सभी हैरान थे। वो अपने पापा से कहती है कि अगर आपने ऐसा नहीं किया होता तो शायद आज अंसारी लॉयर होते। नीलकंठ ताली बजाने लगता है और कहता है कि तन्वी का लाइसेंस कैंसिल हो जाना चाहिए और अब तो इस केस का कोई मतलब है ही नहीं। लेकिन जज साहब उसकी नहीं सुनते और फैसला सुनाते हैं कि रिंकी और रघुवीर की आंसर शीट दोबारा से रीचेकिंग होगी, बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से, जिसे कोर्ट के द्वारा बनाए गए कमेटी के लोग करवाएँगे। केस जीतने के बाद तन्वी और रिंकी गले मिलते हैं और तन्वी के पापा भी अपनी बेटी पर काफ़ी गर्व महसूस कर रहे थे। रघुवीर का चेहरा मुरझा गया था, क्योंकि उसका चीफ मिनिस्टर बनने का सपना सपना ही रह गया। जज साहब कहते हैं कि मैं आपके बनाए गए लड्डू को बहुत मिस करूँगा, पर तन्वी कहती है कि वो दोबारा से एग्ज़ाम देगी और फिर वो इसी कोर्ट में आएगी और वो जज को लड्डू खिलाएगी। और इसी के साथ 2024 में रिलीज़ हुई Patna Shukla मूवी यहीं एंड होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.